एक बार की बात हैं, एक बहुत बुढ़ी अवरत जंगल में घुम रही थी, वह बहुत ही कमजोड थी और उसे जंगल में सफर करने में बहुत मुश्किल हो रही थी उसके पास ना तो कोई घर था ना ही कोई लोग जिनसे वह मदद मांग सकते थी एक दिनवा जंगल में घुमते हुए, एक सेर से मिली, सेर बहुत ही खतरनाक दीखता था और उसकी अवाज से बुढ़ी अवरत बहुत डर गई थी, लेकिन सेर ने उसे कुछ भी नुकसान पहुचाने की कोशिस भी नहीं की बलकि सेर ने बुढ़ी अवरत से दोस्ति करने का इरादा बनाया उस दिन से बुढ़ी अवरत और सेर एक साथ अक्सर घुमने लगे उसे सेर के साथ बीना किसी डर के दिन बिताना बहुत अच्छा लगने लग सेर भी उसे कुछ दीनों में अच्छे से जानने लग गया था वह उसे खाने की चीजे लेकर देता था और उसे बहुत सी अच्छे जनकारी हासिल करता था दोनों की वीच एक गहरी दोस्ती हो गयी थी एक दीन बुटी अवरत को बुखार हो गया था और वह बीन दवाई के ठीक नहीं हो पा रही थी सेर ने उसकी मदद करने का इरादा वनाया और उसे नदी के पास लेकर गया उसने बुटी अवरत को ठीक से समझाया कि उसे धीरे धीरे ठंडे पानी से नहाना चाहिए ताकि उसका बुखार कम हो जाए बुटी अवरत ने उसकी सलाह मानी और धीरे धीरे ठंडे पानी से नहाने लगी उसके बाद सेर उसके खाने के लिए एक मुर्गा लाया और उसे पकाने के लिए उसकी मदद की बुटी अवरत ने सेर की मदद से मुर्गा बनाया और उसे खाया उसका बुखार भी कम हो गया था बुढ़ी अवरत ने सेर को धन्यवाद कहा और उसको असिरवाद दिया सेर ने भी उसके साथ अलविदा कहा और उसे जंगल के बाहर ले गया उसके बाद से भुड़ी अवरत के लिए सेर उसका सच्चा दोस्त बन गया था इस कहानी से हमेया सीख मिलती है कि हमें कभी भी किसी के बारे में भ्रहमित नहीं होना चाहिए और हमेशा उनके सचाई को जानने की कोशिस करने चाहिए इसके अलावा हमें यह भी याद रखना चाहिए